ये विचार मेरे को सुरजीत मलिक ने गाइडलाइन किया जी।
अच्छा जी।
सुरजीत मलिक की वीडियो देखने के बाद ही मैंने ये शुरुआत किया और उन्हीं की गाइडलाइन से मेरा सारा काम चल रहा है जी।
अच्छा, बढ़िया तैयार करिए भी।
हाँ जी।
तो इसकी ग्रोथ का क्या राज है अपने पास?
ग्रोथ का राज जी सर का फ्रोल देता हूँ इसको।
अच्छा जी।
लगातार 2 चम्मच सुबह लस्सी के अंदर मिला के, और जो फार्मूला बताते हैं सुरजीत मलिक वो फार्मूला दे रहा हूँ, हलीम वाला, चने के, हाँ बाजरा, मेथी, ये चीज़ें मिला करके और 2-2 चम्मच सुबह दे देता हूँ।
चना, बाजरा, हली, मेथी। हाँ जी।
शाम को 1 लीटर दूध पिलाता हूँ। अब दूध भी बंद कर रखे है सर।
क्या महीने की होगी है?
ये 7 महीने से प्लस होगी, 7 महीने से 1-2 दिन
तो अपना 40-45 हज़ार रुपये मुनाफा रहता रहता है।
आराम से रहता है।
अगर ये पीक टाइम पे थोड़े और बढ़ जाता होगा।
हाँ जी, पीक टाइम तो जो तो अभी मेले से लगी है और इसके अंदर परसों तक 16 लीटर दूध था, आज इसमें 17 17.5 लीटर दूध है।
हाँ जी। हाँ हाँ।
2 दिन से मतलब मेला चलने के बाद ये अभी ऊपर चढ़ने शुरू हो गई दूध में।
हाँ जी।
ये 18 से 20 लीटर तक पक्का जाएगी अगर मौसम ठंडा रहा तो।
ठीक है जी। ठीक है जी।
दांत भी है, 6 दांत है और आज इसके अंदर 18 लीटर दूध तैयार है जी।
अच्छा जी, ठीक है जी। 6 दांत 18 लीटर दूध तैयार है।
हाँ जी। और इसके पीछे सिकंदर बुल की कटड़ी है जी। ये कटड़ी हाँ जी दूसरी बार की ब्याई हुई है और आज 7 महीने से प्लस की है ब्याई हुई, और आज 6 महीने से प्लस होगी गाभण, श्याम बालकिया बुल से गाभण है।
काफ़ी अच्छी भी, साथ साथ ब्रीडिंग भी। अच्छा जी, ठीक है जी। अच्छा जी।
और आज इसके अंदर 10 से 12 लीटर दूध तैयार है जी।
अच्छा जी।
अब ये पीक टाइम पे 18.5 लीटर दूध दिया है।
तो पीक टाइम पे कितना दिया इसने? 18.5 लीटर दूध जो है पीक टाइम पे दिया अभी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
काफ़ी अच्छा पशु जो आपको अब तक जो देखने को मिला जी, 3 पशु आपको दिखाए हैं।
इसके पीछे कटड़ी है जी, ये 70-500। ये भैंस हमारे घर पे ही रखी हुई है जी, पहले की ब्रीड है हमारे घर की।
अच्छा जी, पुराना करना आपका।
हाँ जी, पुराना करना है जी।
तो इसकी क्या डिटेल है?
ये जी 14-15 लीटर दूध की भैंस है और अब ये 7 महीने से प्लस, ये 7.5 महीने की होगी शायद आ गई।
अच्छा जी, ठीक है जी।
तो ये अभी मतलब ड्राई पे है। अब जो दूध थोड़ा देरी सर एक टाइम दे रही है।
ये भी काफ़ी अच्छी है जी, लंबे टाइम तक दूध देने वाली।
हाँ जी, हाँ जी, जब तक ब्याती है ना तब तक दूध देती है, लेकिन अब की बार है ना थोड़ा सा टाइम आउट करके इसको ड्राई पे लिया है।
अच्छा जी, ये तो ब्याते टाइम अच्छा गाय की तरह दूध देती है।
हाँ जी, अब की बार 2 से, हाँ जी, लास्ट टाइम तक दूध देती देती ही
साथ में।
कटड़ी है जी धनासोर की, आज 14 महीने की एज है जी इसकी।
अच्छा जी, तो आपने भैंस के साथ में आई थी ये भी?
नहीं जी, इसकी नानी भी मेरे घर पे थी, इसकी माँ भी मेरे घर पे थी।
अच्छा जी। ठीक है जी।
हाँ जी, वो तो बढ़िया दूध की थी, लेकिन उस टाइम में इतना ज़्यादा जानकारी नहीं थी, इसलिए वो सेल कर दी जी, पता नहीं था ब्रीडिंग के बारे में वो।
अच्छा जी, घर की ब्रीड है ये।
हाँ जी, हाँ जी।
इसकी। नमस्कार दोस्तों, मैं मनदीप आप सब भाइयों का स्वागत करता हूं जी आज की इस वीडियो में। और आज का वीडियो लेकर के आए जी एक अच्छा मोटिवेशन सा वीडियो होने वाला है। भाई ने काम स्टार्ट किया जी डेयरी फार्म का और बढ़िया शेड बना रखा जी। पूरा जो जानकारी आप लेके जी पूरी की पूरी, और जो भी शेड की है, पशुपालन की है, कैसे काफ तैयार करें, कैसी ब्रीड अपने डेयरी फार्म पे रखें, तो आज आप आए हैं सुरजीत भाई के पास में गांव खेरमपुर डिस्ट्रिक्ट हिसार के अंदर इनका जो डेयरी फार्म सेटअप है अभी, और खेतों में भाई ने बना रखे जी, बढ़िया लोकेशन है। गांव से अच्छा भी जो अपने खेत में पशुपालन करे तो वो आसान रहता है भी थोड़ा, हरे चारे की सुविधा है उसमें कोई दिक्कत नहीं आती ले आने ले जाने की। जल्दी मिलवाते हैं जी भाई साहब से और बढ़िया बढ़िया पशु जो अपने यहाँ पे रखते हैं जी। तो भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब, और आपका चैनल देखने वाले सभी भाइयों को मेरी तरफ से राम राम।
तो अपना नाम, गांव, एड्रेस कंफर्म करवा दे।
मेरा नाम है जी सुरजीत सिंह, गांव खेरमपुर, डिस्ट्रिक्ट हिसार।
हाँ जी। हाँ जी। तो आपने कब से जो अपना डेयरी फार्म का काम स्टार्ट किया और कैसे आपके मन में विचार आया?
6 से 7 महीने हो गए सर मेरे को डेयरी फार्म किए हुए।
हाँ जी।
और ये विचार मेरे को सुरजीत मलिक ने गाइडलाइन किया जी।
अच्छा जी।
सुरजीत मलिक की वीडियो देखने के बाद ही मैंने ये शुरुआत किया और उन्हीं की गाइडलाइन से मेरा सारा काम चल रहा है जी।
अच्छा जी। तो काफ़ी भी मोटिवेशन जो वीडियो Surjit मलिक सर की जो आई है, हमने भी उनकी की वीडियो देख करके दो चार जो पशु रखे हैं उनसे जो स्टार्ट करी थी, अपने मन में विचार आए थे। जीतू भाई की वीडियो देखी, मैनेजमेंट नाम से जो है चैनल है और इजू डेयरी फार्म से उनसे वीडियो देखी। जो भी सुरजीत मलिक की वीडियो आती है सारे देखते हैं जी, और काफ़ी मोटिवेशन जो वीडियो सर जी है बताते हैं, भैंसों की गाइडलाइन है वो देते हैं जी। तो अपने बताएं जी पशुपालन की, पहले घर पे कैसा पशु था और आज कैसा है?
पहले से सर 10 से 12 लीटर की, कोई 14 लीटर की भैंस रखी है, तो उनमें से ज़्यादा बेनिफिट नहीं लगा।
हाँ जी जी।
तो पहले 4-5 पशु तो रखते आए हैं जी, शुरुआत से ही है।
अपने पहले कितने पशु रखते थे आप? अच्छा जी।
तो और अब सुरजीत मलिक की वीडियो देखने के बाद में और उनका जो विचार थे उनको समझ गए और मैंने ये रखा भाई अगर भैंस रखेंगे तो 18 से 20 प्लस की ही रखेंगे, तो जिसमें ज़्यादा मतलब मेंटेनेंस जो होता है इतना ही तो 10 से 12 लीटर वाली देती है, उतना ही खर्चा उसमें आता है, उतना ही इनमें आता है जी।
हाँ जी। अच्छा जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
सेम केयर तो सेम होती है सभी की। अगर हाँ, डाइट प्लान के अंदर सर जो हाई लीटर भैंस है, 20 लीटर वाली है, 18 लीटर वाली है, उनको 18 लीटर वाली को देखो 9 kg दाना डालना पड़ता है फीडिंग में।
डाइट प्लान में थोड़ा दाना फालतू कम ज़्यादा कैसे? हाँ जी। दोनों टाइम का।
हाँ जी, दोनों टाइम के अंदर। और 20 लीटर वाली होती है उसको मतलब 10 किलो दाना ज़रूरी होता है।
अच्छा जी। तो फीडिंग में अपना क्या क्या रहता है मिक्स?
तो उनका विचार फीडिंग के अंदर जी मेरे पास चूरी है और खड़ है, दो ही चीज़ डालता हूँ सर मैं।
अच्छा जी। ठीक है जी।
हाँ जी।
तो बताइए अपने भैंसों के बारे में आप पहले खड़ी कर करके एक एक के बारे में।
हाँ,
तो ये भाई साहब के पास में पहले नंबर पे मेणी।
ये मैंने अभी 5 तारीख को खरीदी है सर, मंडी आदमपुर से ही खरीदी थी।
अच्छा जी। ठीक है जी।
ये मतलब मेरे पास में आई है, उस ब्याई हुई थी, 2 दिन की ब्याई हुई ले आया हूँ मैं खीस में ही।
अच्छा जी।
और खाली होते टाइम ही इसमें 12 से 13 लीटर से शुरुआत हुई है।
अच्छा जी।
अभी कल से मतलब इसको मेला माला चलने के बाद में अभी शुरुआत कर दी है दूध बढ़ना।
अच्छा जी।
तो दूध में ये 16 से 17 लीटर पर है।
आज 15, 16, 17 दिन की होगी शायद ब्याई हुई।
अच्छा, कितने दूध की उम्मीद है इससे अपने?
इससे मेरे को 18 से 20 लीटर दूध की उम्मीद है जी।
तो काफ़ी अच्छी जो ब्रीडिंग का दूध के पशु का जो चुनाव भाई ने किया जी, सिलेक्शन है।
हाँ जी।
अभी 2 नंबर पे आती है जी।
2 नंबर पे ये पहले ब्यांत भी है जी, 6 दांत है और आज इसके अंदर 18 लीटर दूध तैयार है जी।
अच्छा जी, ठीक है जी। शायद 18 लीटर दूध तैयार है।
हाँ जी, 18 लीटर।
क्या दिन की ब्याई होगी ये?
ये ब्याई 1 से 1.5 महीने के आसपास होगी सर।
1 से 1.5 महीने की ब्याई है।
सुरजीत मलिक से ही आई है। 18 लीटर तोल के लाया था मैं, लेकिन हाँ एक बार तो दूसरी जगह आता है पशु, उसमें दूध घटाती भी है, 1 से 2 लीटर के बीच में कम भी कर गई थी, लेकिन अभी हाँ जी तैयार पे ही लेके आया था मैं।
अच्छा जी, काफ़ी बढ़िया टाइट अडर की भी अभी जो सुबह का दूध जो निकला हुआ है। हाँ जी। अच्छा जी, तो आप दूध तैयार पे पशु लेकर के आए थे वहाँ से? दूध तैयार पे लेना चाहिए, और जो Surjit मलिक सर है वो भी बोलते हैं दूध तैयार करके अपना पशु देते हैं खुद भी।
हाँ जी, तैयार करके 2 टाइम चुआई करके फिर दिए उन्होंने।
हाँ जी हाँ जी,
और इसके पीछे सिकंदर बुल की कटड़ी है जी। ये कटड़ी हाँ जी ये थोड़ा सा हल्की है क्योंकि इसके अंदर दस्त लग गए थे, हफ्ता 15 दिन के आसपास दस्त लगे इसको, इस वजह से थोड़ी कमज़ोर रहेगी जी।
काफ़ी अच्छी भी, साथ साथ ब्रीडिंग भी। अच्छा जी,
इसका ट्रीटमेंट चल रहा है, आज 2 दिन से सेट है ये।
ठीक है जी। तो ये देखें जी, बिल्कुल टाइट लगी, और जो ऑर्डर का साइज़ है वही अभी आप सुबह सुबह वीडियो जल्दी बना रहे हैं जी। लगभग 10:30 बजे का टाइम है और दूध भी चुवाई हुई है इनकी,
हाँ, जैसे ही टाइम दूध का टाइम होगा उस तरह बहुत बड़ा ऑर्डर बना लेती है।
बिल्कुल मुट्ठे के आकार के थाना जी, काफ़ी बढ़िया कसा खसाया जो ऑर्डर है, जोटी को लगा है जी फर्स्ट टाइमर में।
हाँ जी। और ये है जी दूसरी बार की ब्याई हुई है और आज 7 महीने से प्लस की है ब्याई हुई, और आज 6 महीने से प्लस होगी गब्बन, श्याम बालकिया बुल से गब्बन है।
अभी आते हैं जी 2-3 नंबर पे। अच्छा जी, ठीक है जी। अच्छा जी,
और आज इसके अंदर 10 से 12 लीटर दूध तैयार है जी।
अच्छा जी।
अब ये पीक टाइम पे 18.5 लीटर दूध दिया जी।
तो पीक टाइम पे कितना दिया इसने? 18.5 लीटर दूध जो है पीक टाइम पे इसने दिया है अभी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
काफ़ी अच्छा पशु जो आपको अब तक जो देखने को मिले जी, 3 पशु आपको दिखाए हैं। और
इसके पीछे कटड़ी है जी, ये 70 577 की।
तो अपने घर पे ही सीमन तैयार की है, कट्टी तैयार हुई है पहले से ही?
नहीं जी, मैं घर पे जाने के बाद में तो 1 महीना की 20 दिन की थी ब्याई हुई, उसी टाइम ले आया था इनको।
अच्छा, साथ में थी कट्टी इस टाइम सिकंदर बुल की,
हाँ साथ में थी इसके सिकंदर की नहीं, 70 577 HLDB का बुल है जी।
HLDB की। ठीक है जी,
हाँ जी, उसकी कटड़ी है।
काफ़ी अच्छे बच्चे आते हैं जो रेशमा भैंस है वो 70 577 की जो बताई जाती है,
हाँ खड़ी हो बेटा शिबू, खड़ी हो। 7 महीने की उम्र है जी इसकी।
काफ़ी बढ़िया तैयार करी है अभी।
हाँ जी।
तो इसकी ग्रोथ का क्या राज है अपने पास?
ग्रोथ का राज जी सर का फ्रोल देता हूँ इसको लगातार 2 चम्मच सुबह लस्सी के अंदर मिला के, और जो फार्मूला बताते हैं Surjit मलिक वो फार्मूला दे रहा हूँ, हलीम वाला, चने के, हाँ बाजरा, मेथी, ये चीज़ें मिला करके और 2-2 चम्मच सुबह दे देता हूँ।
अच्छा जी, चना बाजरा हरी मेथी। हाँ जी,
शाम को 1 लीटर दूध पिलाता हूँ, अब दूध भी बंद कर रखे है सर।
क्या महीने की होगी है?
ये 7 महीने से प्लस होगी, 7 महीने से 1-2 दिन ऊपर होगी।
तो काफ़ी बढ़िया तैयार करिए जी। तो काफ स्टार्टर फीड वगैरह आप?
हाँ जी। नहीं जी, कोई चीज़ नहीं दिया, जो खड़ चूरी है नॉर्मल वही चलता है।
हाँ जी हाँ जी,
ये देखो जी,
काफ़ी बढ़िया भी थनों का स्पेस भी आप देख पा रहे हैं। 70 577 का जो काफ है इनके घर पे, आगे ब्रीडिंग के लिए तैयार हो रहा है जी। अभी इस भैंस के बारे में बताएं जी।
ये भैंस हमारे घर पे ही रखी हुई है जी, पहले की ब्रीड है हमारे घर की।
अच्छा जी, पुराना करना आपका, तो इसकी क्या डिटेल है?
हाँ जी, पुराना करना है जी। ये सी 14-15 लीटर दूध की भैंस है और अब ये 7 महीने से प्लस ये 7.5 महीने की होगी शायद आगे जी।
अच्छा जी, ठीक है जी।
तो ये अभी मतलब ड्राई पे है, अब जो दूध थोड़ा ही दे रही सर, एक टाइम दे रही है।
ये भी काफ़ी अच्छी है जी, लंबे टाइम तक दूध देने वाली।
हाँ जी, हाँ जी, जब तक ब्याती है ना तब तक दूध देती है, लेकिन अब की बार है ना थोड़ा सा टाइम आउट करके इसको ड्राई पे लिया है।
अच्छा जी, ये तो ब्याते टाइम अच्छा गाय की तरह दूध देती है।
हाँ जी, अब की बार दो से, हाँ जी, लास्ट टाइम तक दूध देती देती ही भी आ जाती है जी।
अच्छा जी, तो इसका बच्चा आपने तैयार किया कोई?
इसका बच्चा तैयार नहीं किया जी, ये बच्चा है गांव के ही बुल का,
अच्छा जी, कटड़ी है
ये कटड़ा है जी।
ये कटड़ा भी भाई का। ये आप तैयार करोगे वैसे सेल के लिए होगा तो
हाँ जी, सेल के लिए है जी।
अभी करोगे बाद में?
ये अच्छे पैसे लगेंगे तो अभी कर देंगे जी।
तो अच्छे पैसे थोड़ा खोल के चला के दिखाओ इसको, फिर आप दिखा देंगे आइडिया इसका। ये देखें जी, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है कटड़े की भी, काफ़ी बढ़िया जो है बनने वाला है जी। पूंछ है थोड़ी सी वाइट आप देख पा रहे हैं जी, 4 से 5 इंच जो भी है।
यही 7 से 8 महीने के आसपास का है जी।
अच्छा जी, तो क्या कुछ मोल भाव करेंगे इसका?
हाँ जी, मोल भाव है जी इसका 25,000 रुपये।
25,000 रुपये में देना है जी।
हाँ जी,
15 से 16 किलो माँ का दूध इसका।
हाँ जी, 15 से 16 किलो के आसपास इसका माँ ने दूध दिया है। पहले तो इतना ध्यान नहीं था तो कंडे से तोला नहीं सर, अंदाजा है अभी दूध वाले को दे देते फिर घर पे ही रखते थे।
हाँ हाँ
15-16 लीटर है आराम से।
ठीक है जी, ले आओ सर मंदिर।
हाँ
तो उस टाइम डाइट का भी आपको इतना नहीं होगा, भैंस को केयर करते
नहीं जी, इतना ध्यान नहीं था। उसके बाद में सुरजीत मलिक की वीडियो देखने के बाद ही स्टार्ट किया अभी 6-7 महीने से उसको भी।
तो बाद में भी आपका दूध भी फर्क पड़ता है भैंस के अंदर, डाइट भी देते थे उस टाइम पे।
हाँ जी, हाँ जी, बहुत दूध का फर्क पड़ता है।
अब आगे भी एक कटड़ी तैयार करें जी साथ में।
ये कटड़ी है जी धन्नासोर की, आज 14 महीने की एज है जी इसकी।
अच्छा जी, तो आपने भैंस के साथ में आई थी ये भी?
नहीं जी, इसकी नानी भी मेरे घर पे थी, इसकी माँ भी मेरे घर पे थी।
अच्छा जी, ठीक है जी।
हाँ जी, वो तो बढ़िया दूध की थी, लेकिन उस टाइम में इतना ज़्यादा जानकारी नहीं थी, इसलिए वो सेल कर दी जी, पता नहीं था ब्रीडिंग के बारे में वो।
अच्छा जी, घर की ब्रीड है ये।
हाँ जी, हाँ जी,
इसकी माँ का दूध कितना रहा होगा?
इसकी माँ का दूध है जी पहले ब्यांत के अंदर 13 लीटर है।
काफ़ी अच्छा दूध रिकॉर्ड रहा है अभी।
हाँ जी, फर्स्ट टाइमर की है जी।
तो ये फर्स्ट टाइमर की है?
इसकी माँ मैं अपने सिस्टर को दे रखी है, अपने रिश्तेदारी में है।
अच्छा जी, अभी कितने दूध पे चल रही होगी वो?
अभी तो जी चौथा महीने की ब्याई होगी वो, तो आपको पता है अभी दूध थोड़ा दे रही है वो।
ठीक है।
हाँ, अभी तो ड्राई पे है वो।
तो अब जो अपना डेयरी फार्म जो सेटअप आपने सेट डिज़ाइन किया है, सेट का जो डिज़ाइन किया है इसके बारे में थोड़ा बताएं जी, कितना क्या खर्चा है, कितनी जगह में आपने जो तैयार किया है सेट,
हाँ जी, ये सेट का डिजाइन है जी हमारा 18 बाई और 28 का।
लंबाई चौड़ाई इसकी 18 चौड़ाई है।
हाँ जी, और चौड़ाई तो 18 फुट है। और
इसमें पीछे बच्चे ही बन रहे और आगे भैंसे बन रही भी।
हाँ जी, आगे भैंस मंदिर है। ये ही Surjit malik ने ही बताया था मेरे को भाई इस तरह ऐसा करना है, उस उनके बताए हुए फार्मूले पे ही चलता हूँ मैं।
अच्छा जी, सीमेंट की आपने चादर लगा रखी छत के ऊपर, इसकी हाइट आपने काफ़ी अच्छी देखी है, मैंने काफ़ी कम डेयरी मिलती है इतनी, तो आपके यहाँ पे जो मिली है डेयरी फार्म में देखने के लिए इतनी हाइट है, तो इससे का कारण जो गर्मी कम आएगी इससे।
हाँ जी, सीमेंट की 15-16 फीट हाइट है जी इसकी। हाँ जी, हाँ जी। ज़्यादा ऊंचाई के कारण गर्मियों में तो गर्मी कम लगती है और सर्दियों में ठंड कम लगती है।
हाँ जी। और साइड में ये पर्दे लगा दिए हुए, ऊपर से ओपन साइड भी हो गया और भी बंद भी हो गया।
हाँ जी, दोनों साइड में फोल्डिंग वाले पर्दे हैं चारों तरफ है, खुले का खुला है और बंद करना होता है तो चारों तरफ से पर्दे डाल देते हैं, बंद हो जाता है।
हाँ जी हाँ जी, बंद है बंद है। ठीक है जी।
ये पर्दा भी मैंने सरसा से एक यार मित्र अपना उनसे ही मंगवाया था। ये हमारा लगभग मानो 36,000 रुपये में इसका पड़ा था और 50,000 रुपये इसका टेंट का और ये खर्चा आया था।
50,000 रुपये जो ऊपर छत लगी है वो, और जो दीवार खुरली बनाई है उसका साथ में पाइपें भी
हाँ जी, पाइपें पुइपें सब लगा के मतलब 80,000 रुपये के आसपास हो गया होगा, इतना तो मोटा मोटी आइडिया है। 80,000 पर्दा अलग है जी, 36,000 रुपये पर्दे का है।
पर्दे के समेत। ठीक है जी।
हाँ जी,
तो आपने जो खाने छोड़े है पशु बांधने के लिए, वो कितने फुट का छोड़ा है चौड़ाई के अंदर?
हाँ जी, हाँ जी। ये है जी कोई 48 इंच का है, कोई मतलब 48 नहीं, कोई 53 का है, 54 का है, कोई 52 का है, इस तरह है जी।
तो लगभग 4.5 4.25 फुट के साथ।
हाँ, 28 फुट जगह थी ना, उसके अंदर मैंने किया इनको बराबर बराबर।
तो कितने पशुओं हो गए?
ये हाँ जी, 6 पशु का ये बना हुआ है, 6 पशु आ जाते हैं आराम से इसके अंदर और 6 ही बच्चे इधर बन जाते हैं।
6-7 पशुओं हो गया। अच्छा जी। तो साथ में कच्चे की सुविधा भी है।
हाँ, पीछे बालू रेत गिरा रखी है कच्ची मिट्टी डिब्बे वाली।
हाँ जी। तो खोर खुरली की हाइट है वो भी काफ़ी बढ़िया बना रखी है बच्चों के लिए, बच्चों वाली, और भैंसों के लिए भी। कोई ज़्यादा ऊपर कर देते हैं, कोई नीचे, तो बिल्कुल मीडियम और भी गोलाई वाली जो यू शेप में बोलते हैं आप, वो वाली है अभी। कोई इसमें फंगस वगैरह लगना ऐसी कोई समस्या नहीं है। तो ऐसा motivation video देखने के लिए आप अपने साथ जुड़ रहे हैं। आप सेल परचेज से अच्छा ऐसा पसंद दिखाएं उसमें आप खुश हैं अभी। तो अपना फ़ोन नंबर और बताएं जी साथ के साथ।
मेरा मोबाइल नंबर है जी 9812965984।
हाँ जी, ठीक है जी। तो अपना गांव खेरमपुर हो गया, डिस्ट्रिक्ट हिसार हो गया।
गांव खेरमपुर, डिस्ट्रिक्ट हिसार, तहसील मंडी आदमपुर।
तो आजकल बहुत मोटिवेशन मिल रहा है अभी, एक बेरोज़गारी ज़्यादा है,
बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है जी,
तो इसके अंदर अपने को अपना कितना क्या मुनाफा मिल रहा है, कितना खर्चा आ रहा है, थोड़ा उसका मोटा मोटी आप बता सकते हैं जी।
अभी बढ़िया मुनाफा मिल रहा है सभी। मैं ये बता रहा हूँ भाई, बढ़िया दूध वाली ये 3 भैंसें हैं मेरे पास, वो तो एक ड्राइव में चली गई अभी।
हाँ जी हाँ जी, ठीक है जी।
तो ये 3 भैंसें हैं, तो तीनों भैंसों का 40 से 45 लीटर दूध मैं सेल करता हूँ रोज़ का।
अच्छा जी।
60 रुपये लीटर अपना दूध जाता है जी।
हाँ जी।
तो आप लगा लो 2,500 से 3 हज़ार के आसपास की डेली की इनकम है अपनी।
हाँ जी। तो उसमें अपना खर्चा भी होगा?
तो मैं तो हाँ जी, खर्चा आधा खर्चा तो देखो जी आ जाता है, आधा पैसा बचता है।
अच्छा जी।
इसमें झूठ मारने वाली बात नहीं है, अभी इतना बच गया इतना आधा पैसा। अगर जो बढ़िया मैनेजमेंट करोगे, बढ़िया रख रखाव है, बढ़िया फीडिंग है, तो दूध भी बढ़िया देगा पशु, और उसके अंदर आधा खर्चा लगेगा तो आधा पैसा जरूर बचेगा जी।
हाँ जी। तो उस आधे के अंदर ही बच्चे तैयार होते हैं, बच्चों को अलग लगाते हैं जी?
नहीं जी, बच्चे भी उसी के अंदर आ जाते हैं जी, आधे खर्चे में ही बच्चे आ जाते हैं।
अच्छा। तो अपने भैंस के खर्चे के साथ जो बच्चे भी का साथ साथ जो तैयार हो रहे हैं, तो अपना पशु जो टाइम पर प्रेग्नेंट हो जाता है क्या अपन?
हाँ जी, काफ भी तैयार हो जाते हैं, टाइम पे प्रेग्नेंट हो जाता है जी। अभी मेरे दूसरे वाली होती है, ये दूसरी बार की काविंग की हुई, ये 1 महीने की जब ब्याई हुई थी उसी टाइम आगे की हो गई थी।
तो आप क्या कुछ ध्यान रखते हैं? लोग देखते हैं अपने घरों में भी आजकल 6-6 महीने 1-1 साल की ब्याही होती है तो हिट में नहीं आती।
देखो जी, अगर इसमें आप प्रॉपर फीड डालोगे और टाइम के अंदर मतलब इसको जो कैल्शियम है, मिनरल मिक्सर है, इन चीज़ों की पूर्ति रखोगे तो टाइम पर ही गाभिन होगा पशु।
हाँ जी। अच्छा जी।
ये तो मैंने एक्सपीरियंस करके देखा है 6 महीने में, और सुरजीत मलिक ने बताया है, उन्हीं का ही बताया हुआ फार्मूले पर चला और 100% उनका रिजल्ट मिला है जी मेरे को।
अच्छा जी। तो आपको कामयाबी मिल रही है, आप खुश हैं इस काम से अपना?
बहुत बढ़िया कामयाबी मिली है जी, बहुत खुश हैं जी। पहले मैं कंपाइन चलाता था, उसके अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी मेरे को, तो इस करके मैंने सोचा भी खुद का काम करें कोई, तो उसमें दो पैसा बने और घर की घर पे रहें और घर वाले और मैं मिलके ही करते हैं जी।
हाँ जी। हाँ जी। तो बढ़िया काम है जी अपना, अपने हिसाब से।
हाँ जी, बहुत बढ़िया काम चल रहा है जी, मिलजुल के हम दो ही कर लेते हैं, ना कोई लेबर का काम होता है।
हाँ जी।
हाँ जी, खेत की खेत में 3 साढ़े 3 किलो खेती होती है, वो कर लेता हूँ, और साथ में पशुओं का भी हो जाता है,
खेत की खेत में अपना आसानी से। हाँ जी। तो अपना 40-45 हज़ार रुपये मुनाफा रहता रहता है।
आराम से रहता है जी।
अगर ये पीक टाइम पे थोड़े और बढ़ जाता होगा।
हाँ जी, पीक टाइम तो जो तो अभी मेले से लगी है और इसके अंदर परसों तक 16 लीटर दूध था, आज इसमें 17 17.5 लीटर दूध है।
हाँ जी। हाँ हाँ।
2 दिन से मतलब मेला चलने के बाद ये अभी ऊपर चढ़ने शुरू हो गई दूध में।
हाँ जी।
ये 18 से 20 लीटर तक पक्का जाएगी अगर मौसम ठंडा रहा तो।
ठीक है जी। ठीक है जी।
हाँ, अभी बरसात भी हुई है, इस करके मौसम ठंडा ही है, बढ़ने की उम्मीद है। मिनरल मिक्सर भी देते हैं। देखो, जब देखभाल करनी है, केयर करोगे तो देखो वो चीज़ें तो देनी पड़ती है शरीर की पूर्ति के लिए।
हाँ जी। हाँ जी।
क्यों सिर्फ आप खड़ और चूरी डालते हैं या प्रॉपर हम देखते रहते हैं भाई, जो लोग है ना, हरिया डाल दिया, बनोड़ा डाल दिया, खल डाल दी, उसमें सारी चीज़ की पूर्ति नहीं होती, एक्स्ट्रा चीज़ें देनी पड़ती है।
हाँ हाँ। हाँ जी। तो सारी बातें आज इस वीडियो में आपको बता दी जी। शेड का डिज़ाइन कैसे बनाए, काफ तैयार जो करना है वो बता दिया। तो आप दूध कितना क्या पिलाते हैं शुरू में?
सर मैं 1 से 1.5 किलो ही दूध पिलाता हूँ एक टाइम शाम को, और सुबह मैं 1-1.5 किलो लस्सी और वो जो चना, हलीम, सरसों क्या नाम है, मेथी और बाजरा।
मेथी होगी अपना, तो वो तो आप कम से कम 15-20 दिन बाद में स्टार्ट करते हो फिर
वो हाँ जी, 1 महीना के होने के बाद स्टार्ट करते हैं जी।
तो कुछ बच्चे बोतल नहीं पकड़ते, तो आप कैसे क्या लगाते?
बोतल तो देखो जी, जब भैंस को छोड़ते हैं ना, छोटा बच्चा होता है, उसी टाइम से थन से हटाते हैं और उसाने के बाद उसी टाइम से उसको निप्पल लगाना शुरू कर देते हैं।
हाँ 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 जी,
1 2 दिन 4 दिन वो नहीं लेगा, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करते, जिससे धीरे धीरे वो पकड़ लेगा अपने आप।
ठीक है जी। हाँ हाँ, या आप उसको थोड़ा भूखा रखना पड़ेगा।
तो उसके अंदर दूध लेके, नहीं जी कोई ज़रूरत नहीं है भूखा रखने की भी, जैसे दूध पीता है ना उसी टाइम लगा दो उसको, वो प्रॉपर ले लेगा।
ठीक है जी।
छोटा बच्चा होता है, ज़्यादा बड़ा हो जाता है उसके बाद नहीं लेता, ज़बरदस्ती करेंगे तो वो लेता है तो भी छोड़ देगा।
तो अपना स्टार्ट छोटा हो तो उस टाइम ही सिखाना पड़ेगा अभी इसको।
हाँ, जब जैसे 10-15 दिन का हो गया अभी मतलब इसको स्टार्ट कर रहे हैं।
हाँ जी। तो ये थी आज की जो नॉलेज वीडियो है, फुल नॉलेज भरी। तो आपको कैसी लगी जी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। और ऐसी ऐसी वीडियो अगर आपके पास अच्छा पसंद है तो अपने को कॉल कर सकते हैं जी, आप वीडियो बनाएंगे जी। तो ये था जी आज का वीडियो, आपको मोटिवेशन के लिए आपने बनाया है और पूरी जानकारी जो है पशुपालन की, डाइट प्लान की, फीडिंग जो भी सेट डिज़ाइन की, सारी की सारी बता दी जी। काफ़ी अच्छा जो भाई का अपने को डेयरी सेटअप और डिज़ाइन है, कम जगह में अच्छा पशुधन जो अपना रख सकते हैं जी। इसकी लंबाई कितनी होगी जी मैट की जो पशु बैठे हैं नाली से?
ये इसकी ये लगभग मानो आप 8, 7.5 से 8 फीट होगा, वहाँ से यहाँ तक 8 फीट आता है।
अच्छा जी, तो ये कम भी नहीं और ज़्यादा भी नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर जगह है अभी, आराम से बैठ जाता पशुधन।
नहीं जी, ज़्यादा भी नहीं है। हाँ हाँ, 4.75 के फुट के आसपास में इनके ये जो जगह बना रखी है बीच की, ये 4.75 फुट के आसपास है।
हाँ जी हाँ जी, ठीक है जी।
हाँ जी।
इधर काफ के लिए भी मैट लगा रखे हैं। तो ठीक है जी, धन्यवाद दोस्तों। जो भी भाई अपने पहली बार चैनल पे आए हैं सब्सक्राइब करना और अधिक जानकारी के लिए जो इनके नंबर दिए गए हैं उन पे आप जो अपना संपर्क कर सकते हैं जी।